बुलंदशहर में दो दोस्त रोहन और अमन रहते थे, जिनकी दोस्ती बहुत गहरी थी। वो दोनों हर छोटी बड़ी बातें एक दूसरे को बताते थे। एक दिन रोहन अमन को गले लगाकर बहुत खुशी से बोलता है।
भाई, आज तेरी भाभी नैना ने मेरा प्रपोजल एक्सेप्ट कर लिया। आज तेरा भाई बहुत खुश है। आज तू जो मांगेगा वो मिलेगा तुझे। बता क्या चाहिए? पक्का ना साले, जो मांगूँगा वही देगा। बाद में मना तो नहीं करेगा। अरे हाँ हाँ तेरे भाई ने बोला ना, आज तू जो बोलेगा वो मिलेगा। कल फिर नैना के घर जाकर शादी की बात भी तो करनी है, इसीलिए जो भी चाहिए अभी बोल दे। चल फिर अपने अड्डे पर, तुझे तो पता ही है, बिना गला गीला किए हमारी पार्टी कहाँ पूरी होती है। हाँ ये तो सही कहा तूने, चल चलते।
रोहन और अमन एक बार क्लब में जाते हैं, जहाँ वो दोनों बहुत ज़्यादा ड्रिंक कर लेते हैं। इतनी ड्रिंक करते हैं कि रोहन से तो चला भी नहीं जाता। दोनों अपनी ड्रिंक को खत्म करके घर के लिए निकलते हैं। जैसे ही वो दोनों चलने के लिए उठते हैं, रोहन गिर जाता है। फिर अमन उसे संभालता है।
भाई, घर ज़्यादा देर हो गई तो आंटी ने घर में घुसने नहीं देना भाई, बता रहा हूँ। चल आज गाड़ी तेरा भाई चलाएगा, ठीक है? साले तुझसे ठीक से चला नहीं जा रहा है, हैं? पहले गाड़ी तक तो पहुँच जा बे।
नशे में धुत होकर रोहन किसी तरह टेढ़ी मेढ़ी बाइक चलाकर घर के पास पहुँच जाता है, पर तभी वो घर की सीढ़ियों पर ज़ोर से गिर जाता है।
भाई तो ठीक तो है। ए भाई, ए ए भाई, लगी तो नहीं तुझे, ए?
तभी रोहन की माँ लता वहाँ आती है और बोलती है, ये क्या हुआ तुझे? ऐसे नीचे क्यों पड़ा है?
अरे माँ, आज तेरे बेटे ने बाइक को हवा में उड़ा, हवा में करके ऐसे करके उड़ाया है।
आज फिर पीकर आया है? अरे नालायक, जब संभाल नहीं सकता अपने आप को तो क्यों इतनी पीता है? जैसी तेरी हरकतें हैं, तुझे तो किसी ने अपनी बेटी भी नहीं देनी।
अरे माँ सम, समझ दे दी तेरी बहू ने, हाँ कर दी। तभी पार्टी पार्टी की हम दोनों ने पार्टी। अमन यार, ये आँखें खुली नहीं रही है मेरी जितनी तूने पी हुई है, हैं? उसके बाद तो तेरी ज़ुबान में ही खुलनी चाहिए थी।
बेटा अमन, तू ही लेकर आ जा इस नालायक को अंदर, इसके खुद के बस की बात नहीं है। अमन रोहन को अंदर ले जाकर कमरे में सुला देता है और खुद भी उसी के साथ सो जाता है। अगले दिन सुबह लता रोहन को आवाज़ मारकर उठाती है तो आँखें खोलकर भी वो नींद में होता है।
माँ अभी तो अंधेरा हो रहा है, सुबह तो होने दो।
नालायक, अभी भी नशे में है, सूरज सर पर आ गया है, आँखें खोल कर देख, और कब होगी तेरी सुबह? एक आवाज़ में उठकर नीचे आ जा, वरना तेरी टांगे तोड़ देनी है मैंने आज।
यार अमन तू कहाँ है? ये मेरे कमरे में इतना अंधेरा क्यों हो रखा है? लाइट जला जरा। अबे पागल हो गया क्या? इतनी रोशनी हो तो रही है, मेरी आँखों में तो चुभ रही है और तुझे अंधेरा लग रहा है। क्यों मज़ाक कर रहा है यार, सुबह सुबह अंधेरा ही तो है और तू है कहाँ, मुझे दिखाई नहीं दे रहा अंधेरे में। लाइट जला ना।
अमन रोहन की बात सुनकर घबरा जाता है। वो उसको खिड़की के पास ले जाकर बोलता है।
अब दिखी साले रोशनी, लाइट जला तभी तो दिखेगी रोशनी।
ये सब देखकर अमन समझ जाता है कि गिरने की वजह से रोहन की आँखें चली गई हैं।
भाई तू अंधा हो गया लग रहा है। सुबह के दस बज रहे हैं, लेकिन तेरी आँखों में रोशनी नहीं जा रही है। यार, ये क्या हो गया? ऐसा नहीं हो सकता। अभी तो नैना के घर बात करने जाना था। अगर उसको और उसके घर वालों को पता लगा कि मैं अंधा हो गया हूँ तो रिश्ता जोड़ने से पहले ही टूट जाएगा।
दोनों इस बात से बहुत परेशान होते हैं। लता उन दोनों को नीचे से आवाज़ें लगा रही होती है, जिसे सुनकर अमन रोहन को संभाल कर नीचे लेकर जाता है और रोहन प्यार का मारा अपनी माँ को सच बताने की जगह नैना के बारे में बताता है। और जब लता अपने बेटे के प्यार के बारे में सुनती है तो खुशी से बौखला जाती है और बोलती है, सच्ची? <laughs> तुझे लड़की मिल गई? <laughs> शुक्र है भगवान का तुझे किसी लड़की ने पसंद किया, वरना तेरे लक्षण देखकर तो लगता ही नहीं था कि कोई लड़की तुझसे शादी करेगी। <laughs> अब मेरे घर भी बहू आएगी, मैं अभी तैयार होकर आती हूँ, फिर हम नैना के घर चलेंगे। लता तैयार होने चली जाती है और अमन भी रोहन को तैयार कर देता है। तीनों नैना के घर जाते हैं, जहाँ पर नैना की माँ कमला उनका स्वागत करती है और सबको बैठने के लिए बोलती है। ना दिखने के कारण रोहन नैना की गोद में जाकर बैठ जाता है। ये देखकर कमला बोलती है, बेटा, <laughs> वहाँ शादी के बाद बैठना, अभी फ़िलहाल सोफे पर बैठो।
ओहो माफ़ करना आंटी जी।
दोनों परिवार मिलकर रिश्ते की बात करते हैं। इस बीच नैना रोहन को ही देख रही होती है और रोहन इधर उधर देख रहा होता है। तभी नैना रोहन को कोहनी मारकर बोलती है, तुम्हारे बगल में बैठी हूँ मैं इधर उधर क्या देख रहे हो? ये सुनकर रोहन अपने मन में कहता है,
इधर उधर तो तब देखूँगा ना, जब कुछ दिखेगा। हे भगवान, इतने समय बाद मुझे मेरा प्यार मिला, वो भी पूरी तरह मिलने से पहले ही आपने मुझे अंधा कर दिया।
बोलोगे भी अब कुछ या नहीं?
बेबी, पूरी ज़िंदगी अब तुम्हें देखना है।
दोनों के घर वाले एक हफ़्ते बाद की शादी की डेट फिक्स कर देते हैं, लेकिन रोहन अपने अंधेपन के लिए बहुत परेशान था। वो अमन के साथ जाकर अलग अलग डॉक्टरों से बात करता है, लेकिन कोई भी उसकी आँखों की रोशनी वापस नहीं ला पाता। धीरे धीरे शादी के दिन भी पास आने लगते हैं और शादी की तैयारियों में रोहन कोई मदद नहीं कर पाता, क्योंकि वो कुछ देख ही नहीं सकता था। वो अकेले कभी कहीं तो कभी कहीं टकराकर गिर जाता था। ये सब देखकर लता रोहन से बोलती है, ये आँखें क्या किराए पर देकर आए हैं जो इनसे दिख नहीं रहा तुझे? ऐसा बोलते ही रोहन रोते हुए अपनी माँ को सारा सच बता देता है। नालायक, तुझे कितनी बार कहा है इतनी मत पिया कर, लेकिन नहीं, तुझे कहाँ कुछ समझ में आता है? तुझे तो पीना ज़रूरी होता है। देख ले अब अपने पीने का नतीजा। जो उस दिन तूने इतनी नहीं की होती तो आज अंधा नहीं होता।
माँ, अब हो गई गलती, माफ़ कर दो।
माफ़ कर दूँ? अरे नालायक, मेरे से तो झूठ बोला चल जाएगा। कम से कम जिसके साथ ज़िंदगी बितानी है उसे तो सच बता देता। ऐसे धोखा देने से रिश्ते नहीं जुड़ते।
हाँ भाई, आंटी सही कह रही है। नैना को सब कुछ सच सच बता दे।
लता और अमन की बात मानकर अगले दिन वो उसके घर जाता है। वहाँ सभी मेहंदी की तैयारी में लगे होते हैं। दूल्हे को अचानक अपने घर देखकर कमला और नैना उसके पास आकर बोलते हैं, अरे रोहन, तुम्हें यहाँ कुछ काम था? तुम इधर उधर क्या देख रहे हो? मैं तुमसे बात कर रही हूँ। मेरी तरफ़ देखकर बात करो।
मैं जहाँ भी देख रहा हूँ, तुम उसी तरफ़ आ जाओ, क्योंकि मेरी आँखों की रोशनी जा चुकी है, मैं देख नहीं सकता।
क्या? ये क्या मज़ाक कर रहे हो तुम? अमन सबको सारा सच बताता है, जिसके बाद रोहन बोलता है।
मैं अपने रिश्ते की शुरुआत झूठ की बुनियाद पर नहीं करना चाहता था। मानता हूँ तुमसे प्यार करता हूँ, पर शायद ये सच बताने के बाद तुम्हें हमेशा के लिए खो दूँगा, लेकिन झूठ बोलकर तुम्हें पा भी लेता तो कभी तुमसे नज़रें नहीं मिला पाता।
तभी अमन रोहन के कान में मज़ाक में बोलता है।
अबे ओ, नज़रें तो तू सच बोलने के बाद भी नहीं मिला पाएगा बे। अबे साले चुप कर, फ्लो मत बिगाड़, चल भगया से। अब अब जो भी तुम्हारा फैसला होगा, वो मुझे मंजूर है।
रोहन के इतना बोलने पर अमन और लता वापस जाने के लिए मुड़ जाते हैं और रोहन वहाँ खड़ा खड़ा अमन से बोलता है।
अबे साले अब पकड़ कर ले चल, सारे डायलॉग की ऐसी तैसी कर दी। अबे कहाँ गया, अकेला तो नहीं चला गया निकम्मे अमन?
रोहन खुद ही धीरे धीरे चलने लगता है। तभी किसी चीज़ से उसका पैर टकरा जाता है और वो गिरने वाला होता है। तभी नैना उसे संभाल लेती है, पर रोहन उसे अमन समझकर बोलता है,
साले कहाँ चला गया था तू, है? मुझे छोड़कर कहाँ चला गया था? अभी गिर जाता मैं।
मेरे होते हुए तुम कभी नहीं गिरोगे रोहन। ज़िंदगी के इस मुश्किल मोड़ पर मैं तुमको अकेला नहीं छोड़ूँगी।
ओ वाह यार, स्पीच आखिर काम कर गई। लव you भाई अमन, ये तूने ही लिख कर दी थी। एक बार फिर सोच लो नैना, क्या तुम्हें ये अंधा पति ज़िंदगी भर के लिए स्वीकार होगा?
हाँ मुझे स्वीकार है। आज से मैं तुम्हारी आँखें बनूँगी। नैना रोहन को अपना लेती है। अगले दिन उनकी शादी बड़े ही धूमधाम से होती है।
वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि संप्रभा।
शादी के बाद नैना कमरे में रोहन का इंतज़ार कर रही होती है। वो गिरता पड़ता कमरे में आकर बोलता है।
काश अमन साथ होता, पर आज तो सुहाग रात है, मैं आज के दिन तो अकेले ही जाना पड़ेगा।
नैना संभाल कर रोहन को बेड के पास लाती है और रोहन नैना की गर्दन दोनों हाथों से पकड़कर बोलता है,
अरे ये तुम्हारी कमर इतनी पतली और ऊपर कैसे हो गई?
बेबी, वो मेरी गर्दन है, अपना हाथ मेरे हाथ में दो। नैना रोहन के हाथों को अपनी कमर पर रखकर बोलती है, अरे मेरे अंधे पति, ये है मेरी कमर, वैसे मानना पड़ेगा, आँखें नहीं है लेकिन रोमांस कूट कूट कर भरा है जनाब में।
रोमांच के लिए आँखों की क्या ज़रूरत है?
अच्छा तो किसकी ज़रूरत है?
रुको अभी बताता हूँ।
रोहन नैना को गोद में उठाता है और अंदाजे से बेड पर लिटा देता है। उसके बाद वो दोनों अपनी शादी की पहली रात को एंजॉय करते हैं। इसी के साथ नैना रोहन को अंधे होने के बाद भी अपने पति के रूप में।